Hello friends, मैं हो गौरफ और ये देख रहे हो ये ना कोई alien spaceship है और ना ये किसी sci-fi movie का animation plot है ये है Steve Jobs और Apple का वो product जिसे खरीदा नहीं जा सकता पर हैरानी की बात तो ये है कि Apple के इस headquarter तो बनाने में लगने वाले थे सिर्फ 50 करोड पर बनते-बनते लग गए 500 करोड और obviously मैं US dollars की बात कर रहा हूँ याने की पूरे 37,120 क्रोड इंडियन रुपीज तो दुनिया की सबसे बड़ी company से इतनी बड़ी भूल How uncool, right? पर पता है cool क्या है? अरे यही कि Apple का ये headquarter campus 40 football fields जितना बड़ा है जिसे आप एक high-tech futuristic city भी कह सकते हो क्योंकि जीने के लिए ज़रूरी हर चीज जैसे की खाने के लिए cafeterias, healthy रहने के लिए wellness centers और medical emergencies के लिए यहाँ पर सारी तयारिया की हुई है लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये है कि headquarter जमीन पर नहीं खड़ा है और इसी ये भारी से भारी earthquakes आने पर भी ये गिरने वाला नहीं है और last but not the least, ये headquarter 100% renewable energy पर चलता है और साल के 12 में से 9 महीने इसे ना AC लगती है ना ही कोई heater पर आखिर कैसे? So friends, आज की इस वीडियो में हम दुनिया की सबसे expensive buildings के इन सारे सवालों के जवाब ढूंट कर निकालेंगे इन आट देइस वेडियो टाइटल इनसाइट दो 5 बिलियन एपल हेड़कौर्टर्स ये था स्टीव जॉब्स का सपना जिसे उन्होंने city council के सामने 2011 में पेश किया था लेकिन इस सपने की शुरुआ 2004 में ही हो गई थी जब jobs अपने company और अपने employees को एक ऐसा environment दिना चाते थे जिसमें company की building और nature के beach की line वो मिटा सके यही नहीं अपने apple products की तरह वो एक ऐसा campus बनाना चाते थे जो ना सिर्फ आज की companies को पर कई सालों तक आने वाली companies को inspire कर सके और jobs ने ये करके भी दिखाया अपनी जिंदगी के आखिर के कुछ सालों में उन्होंने apple के इस नए campus का सपना बुना और इसकी नीव भी रखी पर अफसोस वो अपने इस सपने को पूरा होने के बाद देख नहीं पाए और October 5, 2011 में apple को Tim Cook के हवाले करके चले गए पर हैरानी की बात तो ये है कि सपने की शुरुआत में इस campus को खड़ा करने के लिए उन्होंने सिर्फ 50 करोड US dollars का estimation लगाया था पर आठ सालों बाद जब ये campus बन कर खड़ा हुआ तो ये 5 billion dollars याने 500 करोड dollars में तयार हो रखी थी लेकिन figure not ये amount 2018 में ही apple के cash reserve का सिर्फ 2% था और आठ तो शायद ये amount किंती में भी नहीं आएगा जब apple 2.08 trillion की value के साथ याने की 1.5 crore crore के साथ दुनिया के सारे billionaires को पीछे छोड़ चोका है इसके अलावा अगर हम campus की बात करें सबसे पहले apple ने campus की नई जगे तो खरीदी और हाला कि prices को कम रखने के लिए और अपने competitors को पता नहीं चलने देने के लिए apple ने ये जगे बिना अपनी identity को reveal किये खरीदी पर फिर भी apple को ये जगे हासिल करने के लिए 160 million dollars याने की 1190 करोड का फटका लगा जिसके बाद 175 acres में फैला हुआ ये apple campus land apple ने 2008 के पहले खरीद लिया था लेकिन इस पर construction स्टार्ट करने की permission उने 2013 में मिली और इस project का सारा कारोबार apple के Norman Foster the world famous architect के कंधों पर सौप दिया गया जिन्होंने अगर आपको नहीं पता तो ऐसे ऐसे और ऐसे कई unimaginable architectural तोफे दुनिया को दिये हैं और Norman ने इस बार भी दुनिया को अपने architecture से हैरान कर दिया 2017 में जब apple की opening हुई तो दुनिया भर में सिर्फ और सिर्फ apple park के ही चलचे चल रहे थे apple park के इस building को जिसे ring और spaceship जैसे nickname भी लोग देते हैं उस चार माले की circular building में 2.8 million square feet का office space है जिसके अंदर एक साथ 12,000 से भी ज्यादे employees काम कर सकते हैं ये building world's largest panels of curved glasses से बनी है जिसमें 3000 glass panels लगे हुए हैं पता है इस पूरे ring के दोनों side याने अंदर और बाहर दोनों side gallery की तरह जगे छोड़ी गई है तकि employees आराम से वहाँ पर walk करते करते campus के अंदर और बाहर दोनों जगा का view enjoy कर सके पर apple park सिर्फ इस एक building के लिए famous नहीं है apple के इस campus में इस spaceship building के अलावा research and development की दो बड़ी बड़ी तीन लाख square feet की buildings है जिसमें 2000 employees एक साथ काम करते हैं इसके साथ ही apple के employees के fitness का पूरा ध्यान रखने के लिए यहाँ पर एक लाख square foot का wellness center है जाँ yoga से लेकर latest fitness machines मौजूद है और इसके अलावा यहाँ पर एक visiting building भी है साथ में underground parking और एक auditorium है जिसके बारे में मैं कुछी देर में आपको बताऊंगा पर कुछ और शुरू करने से पहले कि आपको याद है intro की वो बात जहां पर मैंने आपको बताया था कि apple park की एक gold mall building समीन पर खड़ी नहीं है याद आया याद आया तो अब सवाल यह है कि अगर यह building धरती पर नहीं खड़ी है तो क्या 12,000 employees के और अपने 1000,000,000 tons के साथ यह हवा में levitate कर रही है well अभी तक यह technology apple के हाथ नहीं लगी है but यह building बनाए गई है base isolation technology से यानिकि यह building 692 stainless steel के plates पर खड़ी है जो कुछ इस तरह से काम करते है जा building का structure इन stainless plates पर सीधा खड़ा रेता है और earthquake जैसे disaster के time पर यही building 4 feet तक बिना किसी नुकसान के हर direction में move कर बाती है यही नहीं यह technology इतनी जबरदस्त है कि 8 plus तक के magnitude के जटकों को भी आसानी से जहल सकती है और apple के इस 5 billion dollars के project को सही सलामत रखने के लिए स्टीव जॉब्स ने खुद इसे चुना था जो कैलिफोनिया के भुकंपो से अपने workplace को बचाना चाहते थे और साथ साथ स्टीव जॉब्स जैपान की इस technology से काफी प्रेरित भी थे पर यह technology सिर्फ apple park के इस main building में ही नही पर apple के auditorium जिसे स्टीव जॉब्स थेटर भी कहा करते थे उसमें भी लगाई गई है जिसके चर्चे सुनकर हाँ बाइदवे आप हक के बक्के रह जाओगे क्योंकि बिना pillar के हवा में खड़ी दिखने वाली इस 155 foot metallic carbon fiber की छत वाली building में एक साथ एक हज़ार से भी जादे लोग बैठ सकते हैं और फिर भी ये जगए पूरी की पूरी खाली रहेगी वेल नहीं नहीं एपल के पास कोई जादू नहीं है पर ये कमाल कुछ ऐसा है न कि glass की बनी ये lobby असल में सिर्फ उपर का हिस्सा है और बाकी सब कुछ नीचे सेट है जिस तक जाने के लिए आपको या तो इन सीडियों का इस्तमाल करना पड़ेगा या फिर आप इस यूनीक से spinning elevator का इस्तमाल कर सकते हो और ये दोनों ही आपको नीशे की lobby में ले जाएंगे जहां से आगे जाकर आप स्टीव जॉब थेटर के entrance पर पहुँच जाओगे जिसके अंदर 1000 लोगों की बैठने की capacity है पर दिल थाम कर बैठियेगा इन कुरसियों पर क्योंकि यहां की एक एक leather chair 14,000 डॉलर्स यानिकी 10 लाग से ज्यादा महेंगी है पर सिफ यही एक expensive चीज नहीं है Apple Park की हर चीज को बहुत ही सोच समझ कर Apple के लिए customize किया गया है और फिर वो चाहे curved glass हो, यहां के door handles हो, या फिर pizza रखने के लिए pizza boxes हो Yes, सही सोना आपने, Apple के पास खुद का अपना pizza box है पर क्या आपको बता है, Apple Park की सबसे बड़ी खासियत के है Well, इसका जवाब इसके नाम में ही छुपा है That's right, it's the park of Apple Park मना, दुनिया की one of the best workplace facilities होने के साथ, इस पूरे campus का 80% हिस्सा बस हर्याली से भरा हुआ है यहां कुल मिला के 9000 पेड लगे हुए हैं, जिनमें apricots, olive, cherry, plum and of course apple जैसे और भी कई पेड शामिल है और जने Apple recycle water की मदद से पानी पहुचाता है और Apple के campus में इतने पेड लगने के पीछे का reason यह था, कि Apple सिर्फ अपने employees से काम ही नहीं कराना चाता था पर साथ ही Apple उनके और society के लिए एक nature friendly atmosphere रखने का example set करना चाता था ताकि लोग nature की value समझ सके अब friends, वैसे तो मैं इस Apple Park की तारीफ करकर के ठंक जाऊंगा, बट सबसे interesting feature जो मुझे लगता है वो है कि यह 100% renewable energy को use करता है Apple के spaceship ring के उपर लगे हुए है 17 megawatt वाले solar panels जिनसे इस पूरे campus को electricity provide की जाती है और आपको यह जानकर हिरानी होगी, सिर्फ यह buildings ही नहीं Apple अपने production और stores को भी 100% renewable energy के तरफ लेकर बढ़ रहा है और Apple के 100% renewable energy produce और use करने के प्रण को एक और एक चीज़ बहुत मदद करती है और वो है Apple के buildings का natural ventilation system याने Apple की इस building के बाहर निकली हुई इस छोटी सी छत में एक ऐसा ventilation system है जिससे अंदर की हवा बाहर और बाहर की हवा अंदर आती जाती रहती है इसके लाब आप building में ऐसे sensors लगे हुए हैं जो building के temperature को थंडी और गर्मी के हिसाब से 68 degree Fahrenheit से लेकर 77 degree Fahrenheit तक में ही रखते हैं याने थंड हो या गर्मी temperature तो अपने आप optimum तरीके से set होई जाएगा और यहाँ पर 43,000 खाली concrete slabs भी लगे हुए हैं जिससे building को ऐसे करने में मदद मिलती है और जिससे यहाँ पर साल के 9 महीने ना AC की जरुवत लगती है और ना ही किसी heater की मतब एक तरह से आप यह कह सकते हो कि यह building अंदर काम करने वाले employees की तरह सांस लेती है पर अब friends मैं आपको कुछ सबसे बड़िया दिखाऊंगा यह देखो है ना कमाल यह apple campus के ring का cafeteria है और पदा है यह cafeteria इतना बड़ा है कि यहाँ एक बार में एक साथ 4000 employees food enjoy कर सकते हैं और वो भी in glass के बिना nature के मजे लेते लेते हैं पर employees को मजे लेने के लिए यहाँ पर और भी चीज़े available है जैसे कि यहाँ पर 3.2 km का walking और running path है और अगर employees walk और run नहीं करना चाते तो वो यहाँ पर available 1000 bicycles का इस्तिमाल कर सकते हैं और पता है यहाँ की beauty को maintain रखने के लिए यहाँ कुछ इस तरह के underground parking spaces बने हुए है जिन में 14,200 गाडिया पार्क की जा सकती है लेकिन वेट वेट सिर्फ यही नहीं जैसे कि मैंने आपको intro में बताया था यह employees का हाल और चाल रखने के लिए दो माले वाला yoga center और साथी एक लाख square feet का fitness center भी है इसके अलावा इस campus की सुंदरता में चारचांद लगाने के लिए इस campus के बीच ओ बीच यह इंद्रधनुष जैसा दिखने वाला stage है जिसकी ज़रुवत Apple को conferences और stage events करने के लिए लगती है और friends अगर आप ध्यान से देखोगे न तो आपको नजर आएगा किस इंद्रधनुष में colors को बिलकुल उसी तरह use किया गया है जिस तरीके से Apple के पुराने logo में था बाट एनिवे अब मैं आपका परिच्छे कराता हूँ उस building से जो इस campus की इकलौती ऐसे building है जिसमें आप बिना किसी pass के entry ले सकते हो जी हाँ ये है Apple का visiting center यहाँ enter करते ही आपको Apple के पूरे campus का एक augmented reality version देखने को मिलेगा जिसे आप आसानी से अपने iPad पर देख सकते हो और इसके साथ ही यहाँ पर आपको 10,000 square feet का वो area भी मिलेगा जहाँ से आप Apple के latest products और merchandise को देख सकते हो और purchase भी कर सकते हो पर अगर ऐसा करते करते आपको भूक लग जाती है तो worry not यहाँ आपके लिए एक cafeteria भी मौझूद है और यहाँ पर 1916 में बना हुआ एक band भी है और हलाकि Apple इसे हटाना चाहता था पर इसके historical site declare होने के बाद Apple इसे maintenance tools और बाकी landscaping material रखने के लिए use करता है बलब अब समझ लो जैसे मैंने कहा था यह campus एक workplace ही नहीं है बलकि अपने आप में एक पुरा शहर ही है Apple City So friends अब मुझे बताओ नीचे comment में आपको क्या लगता Apple ने जो miss calculation किया था और इस campus का budget 10 गुना बढ़ा दिया था क्या वो करना जायस था और क्या वो worth it लगा आपको अब जो यह भी बताओ क्या आप भी ऐसे environment में काम करना चाहोगे जो ना सिर्फ अपके food का बट आपके fitness का भी ध्यान रखता है आपके mind को workplace के stressful environment में भी nature के dose से fresh करना चाहता है और आपको future technologies का भी dose दे रहा है So friends, इस वीडियो से कुछ भी नहीं जानने के लिए मिला तो एक like जरू ठोकना मेरे चैनल gets it fly fact को भी subscribe कर लो और notification bell on कर लेना तके आगे आने वाली ऐसे interesting और informative वीडियोस आप कभी भी मिसना कर सको As always friends, stay curious, keep learning and keep growing Jai Hind